स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे अस्थमा के बारे में। अस्थमा एक प्रकार की एयरवे ऑफ लंग्स की इन्फ्लेमेटरी डिसीज़ है, जिसे हिंदी में दमा कहते हैं, जिसे इसके मेन सिम्टम सांस लेने में परेशानी से भी जान सकते हैं। अस्थमा एक प्रकार की बीमारी है जिसमें आपके विंड पाइप, जिससे आप सांस लेते हैं, जिससे आपके फेफड़ों तक हवा जाती है, वो विंड पाइप सिकुड़ जाता है, उसमें सूजन आ जाती है और बहुत सारा mucus प्रोड्यूस होता है जो विंड पाइप में इकट्ठा हो जाता है, जिससे विंड पाइप का साइज और भी छोटा हो जाता है और जिससे सांस लेने में परेशानी होती है। इसके symptoms में आपको shortness of breath यानी धीरे धीरे सांस लेना, गले में दर्द होना, सीटियाँ बजना या सांस लेते समय विसल जैसा साउंड आना, सीने में जकड़न महसूस होना, दम घुटना, घबराहट होना और बहुत ज़्यादा खांसी चलना जैसे symptoms दिखाई देते हैं। अस्थमा जेनेटिक और इन्वायरमेंटल फैक्टर्स के इंटरेक्शन के कारण होता है। ये दोनों फैक्टर्स अस्थमा की गंभीरता और treatment के प्रति इसकी प्रतिक्रिया दोनों को प्रभावित करते हैं। इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जिसमें एयर पॉल्यूशन और एलर्जेंट भी शामिल हैं। मेनली दोनों फैक्टर्स जेनेटिकल फैक्टर और इन्वायरमेंटल फैक्टर्स एक प्रकार के दो कारण हैं जिससे अस्थमा ट्रिगर होता है। जेनेटिकल कॉज, इसमें फैमिली हिस्ट्री में अस्थमा चला आता है। जैसे किसी भी फैमिली में पिता को अस्थमा है तो उसके बच्चों को भी अस्थमा हो सकता है, फिर उनके बच्चों को भी अस्थमा हो सकता है। इसी तरह अस्थमा फैमिली में चलता रहता है। इसके अलावा आइडेंटिकल ट्विंस में अगर एक बच्चे को अस्थमा है तो 25% चांस है कि, कि दूसरे बच्चे को भी अस्थमा हो सकता है। इन्वायरमेंटल कॉज जिसमें एयर पॉल्यूशन और एलर्जेंट शामिल हैं। कोई भी एलर्जेंट या एयर पॉल्यूशन से अगर आपको एलर्जी है तो उससे अस्थमा ट्रिगर हो सकता है। अब ये जान लेते हैं कि इन्वायरमेंटल फैक्टर्स के कारण अस्थमा ट्रिगर कैसे होता है। जब भी कोई एलर्जेंट या कोई फॉरेन मटेरियल एयरवे के द्वारा हमारी बॉडी के अंदर आता है, तब हमारा इम्यून सिस्टम एलर्जेंट को अंदर आने से रोकने के लिए विंड पाइप को सिकोड़ देता है ताकि एलर्जेंट अंदर ना आ सके। इसलिए हमारा इम्यून सिस्टम बहुत सारे सेल्स को विंड पाइप में इकट्ठा कर देता है जो विंड पाइप को सिकोड़ देते हैं और बहुत सारा mucus प्रोड्यूस करते हैं जिससे एलर्जेंट अंदर ना आ सके। ये एलर्जेंट कुछ भी हो सकते हैं, जैसे स्मोक, लकड़ी, पीनट या कोई भी ऐसी खाने की चीज़ जिससे आपको एलर्जी हो। इसके अलावा एक्सरसाइज इंड्यूस अस्थमा, जिसमें ज़्यादा एक्सरसाइज करने पर आपको अस्थमा ट्रिगर हो सकता है। इसके इलाज की बात करें तो इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम एलर्जेंट से हमारी बॉडी को बचाने के लिए, एलर्जेंट्स को अंदर आने से रोकने के लिए बेंट पाइप को सिकोड़ता है, जिससे हमें अस्थमा ट्रिगर होता है, भले ही एलर्जेंट हमारे लिए हार्मफुल हो या ना हो। फिर भी इसके इलाज के लिए सबसे पहले वो सारी दवाइयाँ समय से लें जो डॉक्टर ने आपको अस्थमा के इलाज के लिए प्रिस्क्राइब की हैं। दूसरा, रेस्पिरेटरी ट्रैक को मजबूत करने के लिए योगा या एक्सरसाइज करें। तीसरा, जितनी भी कोशिश हो सके अपने आप को एलर्जेंट्स या कोई भी ऐसी चीज़ जिससे आपको एलर्जी है उससे दूर रखें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।